Hello everyone, welcome to Agriculture Adda247. Agriculture Adda247 पर मैं डॉक्टर मीनाक्षी राठी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो तीन बज गए हैं, जल्दी जल्दी क्लास में आइए और क्लास के साथ जुड़िए ताकि क्लास को हम शुरू करें और कोई भी जो आपका पोर्शन है वो मिस ना हो। Very very good afternoon Ritu and Anubhav Gupta, Radhe Radhe, Anand Kumar, very very good afternoon. तो चलिए भाई जल्दी जल्दी सेशन के साथ जुड़िए ताकि फिर हम सेशन को जो है अच्छी सी शुरुआत दे सके। मैं नहीं चाहती कि कोई भी पॉइंट जो है आपका मिस हो। तो वैसे तो हम आ, हर सैटरडे, अगले सैटरडे, अभी हमारी ये क्लासेस जो है कल से ही शुरू हुई हैं, तो इस सैटरडे हम एक नया टॉपिक करेंगे, बट अदरवाइज सैटरडे को हम आपका पूरा जो है रिवीजन क्लास रखेंगे। जो भी हमने मंडे टू फ्राइडे पढ़ा होगा वो हम सैटरडे को क्वेश्चन फॉर्म में रिवाइज करेंगे, ठीक है जी। Very very good afternoon Sunil, Shivani, Nida, Palak, sorry Palak, <laughs> आप सभी का जो है बहुत बहुत स्वागत है सेशन में। तो ये जो हमारी क्लासेस हैं गाइस, ये कल से ही शुरू हुई हैं, यानी कि अब ये रोज़ आपको थ्री पी एम पर मिलेंगी from Monday to Saturday. Sunday मेरी भी छुट्टी का दिन है, है ना, फैमिली टाइम। बाकी मंडे टू सैटरडे आपको थ्री पी एम आना है और इस entomology क्लास में जुड़ना है। These classes are helpful for every exam. ये जो क्लासेस हैं हर एग्जाम के लिए हेल्पफुल है जिसमें भी आपका entomology आता है, जैसे कि आपका I B P S A F O है, जैसे कि आपके एग्जाम्स हैं, यूपी कैटेट एग्जाम है, है ना, सारे exams other than post graduated. अगर आप A S R B NET जैसे एग्जाम को क्लियर करना चाहते हैं तो ये हेल्पफुल ज़रूर रहेंगे, लेकिन इनसे पूरा सिलेबस कवर नहीं हो पाएगा। और इसके अलावा आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये आपको जो है पूरी कंप्लीट entomology, ग्रेजुएशन entomology जो है वो कंप्लीट करवाता है। Very very good afternoon Anjali Agriwala and A K Rathore. बिल्कुल UPSSSC AGTA वाले भी ये क्लास ले सकते हैं, बट जो अभी हमारी क्लासेस चल रही हैं ये चल रही हैं इंसेक्ट की क्लासिफिकेशन, इंसेक्ट की मॉर्फोलॉजी, इंसेक्ट की entomology कह रही हूँ, एनाटमी, है ना। तो ये यूपी ट्रिपल एस सी का पार्ट नहीं है, क्योंकि UPSSSC AGTA में डायरेक्टली entomology का पूरा जो सब्जेक्ट है वो नहीं आ रहा है, आपका क्रॉप साइंस में आ रहा है। क्रॉप साइंस में आपसे insects and pest of the crop, यानी कि क्रॉप के इंसेक्ट पेस्ट कौन से हैं जो उस क्रॉप पर अटैक करते हैं और उसको जो है कैसे हम उससे निजात पा सकते हैं, क्या उसके कंट्रोल मेजर्स कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें जो हैं UPSSSC AGTA में एंटो के पार्ट में आएगी। इवन स्टोर्ड पेस्ट भी जो है एंटो के पार्ट में आएगा, लेकिन मॉर्फोलॉजी, एनाटमी और क्लासिफिकेशन जो है वो नहीं आएगी। यानी कि हाफ entomology UPSSSC में आने वाली है, हाफ नहीं आने वाली है जी। बीएचओ के लिए बिल्कुल एंटो यहाँ पर कवर हो जाएगा रितु, don't worry. कहा ना कि ग्रेजुएशन लेवल के जो भी आपके एग्जाम है वहां तक जो है आपकी entomology पूरी कवर हो जाएगी, है ना। तो बीएचओ में आपका मेजर पोर्शन जो है हॉर्टिकल्चर रहेगा, entomology का जो भी पोर्शन है वो यहाँ पर कवर हो जाएगा, इसके लिए आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए।
और यहाँ पर हम फ्रूट क्रॉप्स के इंसेक्ट्स भी करेंगे, so don't worry about that, ठीक है। हाँ, BHO वाले इस क्लास को बिल्कुल अटेंड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप में से जो भी स्टूडेंट हमारे साथ नए जुड़ रहे हैं, अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। एप्लीकेशन का लिंक जो आपको चैट बॉक्स में गिवन होगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी गिवन होगा, बस आपको ये लिंक पर क्लिक करना है और अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। डाउनलोड करने के क्या-क्या फ़ायदे होंगे, इसमें आपको पावर कैप्सूल्स मिलते हैं जहाँ पर वन लाइनर्स मिलेंगे रीड करने के लिए जो आपकी एग्जाम प्रिपरेशन को बूस्ट करते हैं। सब्जेक्ट वाइज इसमें रोज़ क्विज मिलेगी जो कि आप उठते बैठते कभी भी अपने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए और जब तक आपका एग्जाम होगा एट द ईयर एंड आपके पास खुद का एक बड़ा क्वेश्चन बैंक होगा। साथ ही साथ अगर आप पेड बैचेस में एडमिशन लेते हैं तो एक्स्ट्रा डिस्काउंट जो है आपको एप्लीकेशन पर मिलता है और साथ ही साथ इसमें जॉब अलर्ट्स भी मिलते हैं। तो बहुत सारे फीचर्स एप्लीकेशन के जो आपको बहुत यूजफुल रहेंगे, जल्दी से एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं। जी very very good afternoon Akhil, लगता है आप अभी अभी सोकर उठे हैं, गुड मॉर्निंग हो रही है, है ना। आ, सुधांशु, एग्रीकल्चर का न्यू बैच, बच्चा एग्रीकल्चर तो पूरा चले ही जा रहा है, आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं? बिल्कुल ibps afo के लिए these classes are must, है ना। अगर आप ibps afo जैसे एग्जाम दे रहे हैं जहाँ पर वैसे भी कोई क्लैरिटी नहीं होती है किस एग्जाम से कितना पोर्शन आने वाला है, तो ये जितने भी आपके ibps AFO जैसे एग्जाम्स हैं, UPSSSC AGTA का एग्जाम है, BHO एग्जाम है, इनके लिए आप यहाँ पर बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हैं। आपके entomology जो है बिल्कुल कवर हो गई, यहाँ पर बेसिक से कवर हम कर रहे हैं। लेकिन जैसा मैंने बताया कि UPSSSC में जो है सिर्फ पेस्ट कंट्रोल आएगा, ये वाला पार्ट नहीं आएगा, क्योंकि UPSSSC में क्रॉप साइंस में आप जो है क्रॉप वाइज जो पेस्ट पढ़ेंगे सिर्फ वही पोर्शन एंटो का वहां पर रिपीट होगा, ठीक है। Very very good afternoon Amardeep, welcome to the session. Guys, if you are new to the channel, do subscribe to the channel. Channel को सब्सक्राइब जरूर करें and press the bell icon, और बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि मेरी क्लास की नोटिफिकेशन जो है आपको मिलती रहे और क्लासेस मिस ना हो। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की हमारी क्लास का। और आज की जो हमारी क्लास है वो है क्लासिफिकेशन के ऊपर, यानी कि आज हम इंसेक्ट की क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो क्लासिफिकेशन की जब बात होती है तो हायरार्किकल ऑर्डर में की जाती है। क्लासिफिकेशन का मतलब या टेक्सोनॉमी हम इसको बोल देते हैं। तो हम हर चीज़ का एक नामकरण करते हैं, नामकरण से पहले हम उसको ग्रुप्स में बांटते हैं जिससे हमें उसे पढ़ना आसान हो जाए। लाइक अगर मुझे इंसेक्ट के बारे में पढ़ना है, इंसेक्ट के बारे में जानना है, तो मुझे पता हो कि मुझे किस किंगडम, किस फाइलम में कौन सी क्लास पढ़नी है, कौन से इंसेक्ट पढ़ना है, कौन सा इंसेक्ट किस ऑर्डर में मिलेगा, वो सारी चीज़ें जो है बहुत ही अरेंज तरीके से रखी जाती है क्लासिफिकेशन में, ताकि कोई भी इंसान किसी चीज़ के बारे में पढ़ना चाहे, रिसर्च करना चाहे तो उसे ईजिली ढूंढ पाए। इसके लिए क्लासिफिकेशन जो है ज़रूरी होती है। Very very good afternoon Akhil and Devnanda.
So the classification starts with the kingdom. आपके दो किंगडम है, एनिमेलिया किंगडम है, प्लांट किंगडम है, है ना। तो आ, हमारे ऑफ कोर्स जो इंसेक्ट हैं वो एनिमल से बिलोंग करेंगे तो एनिमेलिया किंगडम आएगा। उससे पहले अगर हम ऑर्गेनिजम्स को क्लासीफाई करें बिफोर द किंगडम, तो हम ऑर्गेनिजम्स को दो टाइप के सेल्स के वजह से जो है डिवाइड करते हैं, प्रोकैरियोटिक सेल्स और यूकैरियोटिक सेल्स। प्रोकैरियोटिक यानी कि प्रिमिटिव सेल्स, जिनमें पुराने तरीके के सेल्स होते हैं, जिनमें न्यूक्लियस नहीं होता है, ज़्यादा एडवांस्ड सेल ऑर्गेनलीज जो है वो नहीं होती हैं। वहीं यूकैरियोटिक सेल में न्यूक्लियस होता है और एडवांस सेल ऑर्गेनलीज भी होती हैं। हम जितने भी एनिमल्स हैं, जितने भी प्लांट्स हैं, हम सभी जो है यूकैरियोटिक सेल से बिलोंग करते हैं, यानी कि हम सब में यूकैरियोटिक सेल पाया जाता है। Good afternoon H at the rate one two three, ठीक है। चलिए, so it starts with the kingdom, और ऑफ कोर्स इंसेक्ट्स जो है एनिमल किंगडम से बिलोंग करेंगे तो एनिमल जो है यहाँ पर आएगा। देन किंगडम के ऊपर होता है फाइलम, यानी कि जो किंगडम में इंडिविजुअल्स है वो डिफरेंट फाइलम्स में अरेंज होते हैं। तो फाइलम, एक फाइलम में कम पॉपुलेशन मिलेगी as compare to a kingdom. Kingdom broader term है, फाइलम उससे थोड़ा छोटा टर्म है। तो आपकी हिरारिकल ऑर्डर इस तरीके से जाएगी तो ऊपर नैरो होता जाएगा, यानी कि उसमें जो इंडिविजुअल्स हैं वो मिलने कम होते चले जाएंगे, ठीक है। फाइलम के ऊपर आता है class, then order, then family, then genus, then species, ठीक है। तो अपने अपने तरीके हैं याद करने के कि किसके बाद कौन सा आता है, क्योंकि मैं एज अ स्टूडेंट हमेशा कंफ्यूज हो जाती थी, फाइलम बड़ा होता है या क्लास बड़ा होता है ना। तो इस तरीके के कंफ्यूजन्स अगर आपको भी होते हैं तो आप इस तरीके से इसको याद रख सकते हैं। जय श्री राम प्रयाग कि किंग ऑफ फाइलम, जैसे है ना, कहते हैं ना king Akbar as a king है ना, तो ऐसे हमारे किंग का नाम है फाइलम, ठीक है जी। Very very good afternoon agree points. तो हमारे किंग का नाम है phylum. So king phylum had a class, जैसे कहते हैं ना उसका तो बहुत क्लास है यार, है ना, ऐसे। तो king phylum had a class and he orders, और वो ऑर्डर करता है, किंग तो हमेशा ऑर्डर ही करेगा अपनी प्रजा के लिए, ऑर्डर करता है कि हर फैमिली को जीनियस बनना है किसी भी स्पेसिफिक काम में, ठीक है। हर फैमिली को जीनियस बनना है किसी भी काम में, ठीक है। तो इससे आप जो है इसके हिरारिकल ऑर्डर को जो है याद कर पाएंगे। आ, जी पिछला हमारा इंट्रोडक्टरी क्लास था एग्री ट्राइवी, ठीक है। तो इंट्रोडक्टरी क्लास में हमने कुछ entomology का शब्द किससे निकला है, इंसेक्ट का टर्म किससे निकला है, उन सब बात बारे में बात की थी। साथ ही साथ जो भी हिस्टोरिकली इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनके बारे में बात की थी, जैसे कि एंटो का जो है डिवीजन कब आई ए आर आई में बना, फर्स्ट एंटोमोलॉजिस्ट कौन से, कौन सी बुक जो है लिखी थी, इंडियन एंटोमोलॉजिकल सोसाइटी का फाउंडेशन एच एस प्रूथी ने किया था। इस तरीके की चीज़ें जो है हमने इंट्रोडक्शन में पढ़ी थी। स्टार्ट एक्चुअली क्लासिफिकेशन से हम अपनी क्लास को एक तरीके से फॉर्मली शुरू कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम क्लासिफिकेशन को कंप्लीट करेंगे, डोंट वरी कि कंप्लीट नहीं करेंगे, है ना। So everything will be completed one by one. इस तरीके से मिक्स क्लास नहीं चलेंगी, टॉपिक वाइज ही क्लास चलेंगी और टॉपिक के बाद हम एमसीक्यूज भी जो है अपनी क्लास में प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। सो, हमारे जो इंसेक्ट्स हैं वो फाइलम आर्थ्रोपोडा से बिलोंग करते हैं, ठीक है। आर्थ्रोपोडा से फाइलम हमारा है, तो फाइलम आर्थ्रोपोडा का मतलब हमने कल भी जाना था जी। जय श्री राम, जय Shri Ram. Arthropoda is jointed legs, ठीक है। आर्थ्रोपोडा का मतलब क्या होता है? जॉइंटेड लेग्स, यानी कि जिसकी बॉडी जो है वो आपकी जो है जॉइंटेड लेग्स में मिल रही हैं, यानी कि इनकी लेग्स में अलग अलग सेगमेंट्स जो हैं वो आपको मिलती हैं, ठीक है। तो इसको हम जॉइंटेड लेग्स के नाम से जानते हैं। इनकी जो बॉडी है, यहाँ कुछ स्पेसिफिकेशंस लिखे कि आर्थ्रोपोडा में क्या क्या होना चाहिए, यानी कि क्या क्या फीचर्स हैं जो आर्थ्रोपोडा में हम देख सकते हैं, ठीक है। तो आर्थ्रोपोडा में जो है आपका सेगमेंटेड बॉडी होनी चाहिए, यानी कि बॉडी जो है पार्ट्स में डिवाइडेड होती है, सेगमेंटेड होती है, उसमें अलग अलग सेगमेंट्स होती हैं। बायलेटरल सिमेट्री होती है। बायलेटरल सिमेट्री का मतलब क्या है? जैसे हम हैं जी Vivek, very very good afternoon, तो हमारी भी बायलेटरल सिमेट्री है, यानी कि हमें सिर्फ एक प्लेन में ऐसे काटा जा सकता है जिससे ये बॉडी जो है दो इक्वल हाफ में डिवाइड हो जाएगी, तो इसको हम बायलेटरल सिमेट्री बोलते हैं। अगर कोई भी चीज राउंड है, यानी कि उसको आप किसी भी प्लेन में काटी वो हमेशा दो भागों में, इक्वल भागों में ही बट रही है, तो उसको हम रेडियल सिमेट्री कहते हैं। तो आपके इंसेक्ट्स के हमेशा बायलेटरल सिमेट्री होती है, यानी कि एक ही प्लेन ऐसा होगा जिसमें उसको दो इक्वल भागों में बांटा जा सकता है, ठीक है। Then you they should have paired jointed legs. Jointed legs तो होंगी ही, आर्थ्रोपोडा ऑर्डर है और वो पेयर में होंगी। पेयर का मतलब क्या है? पाँच सात इस तरीके के लेग्स प्रेजेंट नहीं हो सकती, तो वो should they should be paired, वो पेयर्ड होंगी, जैसे कि छः हैं, आठ हैं, इस तरीके से पेयर नंबर होगा, यानी कि इवन नंबर होगा हम कह सकते हैं। इनका जो एक्सोस्केलेटन है वो काइटिन का बना हुआ होता है। देखो एक्सोस्केलेटन क्या होता है, हमारे अंदर भी स्केलेटन है, है ना, लेकिन हमारा स्केलेटन क्या है, अंदर की तरफ है। क्वेश्चन आपको दोनों लैंग्वेज में मिलेंगे आर्यन, हिंदी में भी मिलेंगे, इंग्लिश में भी मिलेंगे, डोंट वरी। और क्वेश्चन में सारी चीजें रिपीट होंगी, ठीक है। तो जो भी हमारा आर्थ्रोपोडा ऑर्डर है, इसका जो एक्सोस्केलेटन है वो काइटिन का बना होता है, तो इसको बोलते हैं काइटिनियस एक्सोस्केलेटन, ठीक है। तो ये जो काइटिनियस एक्सोस्केलेटन है, इसका मतलब क्या है कि जो एक्सोस्केलेटन है वो काइटिन का बना है। और एक्सोस्केलेटन का मतलब क्या होता है, देखो हमारे अंदर हमारी हड्डियों का ढांचा है, लेकिन वो अंदर है, बाहर तो नहीं है ना, तो वो एक एंडोस्केलेटन है क्योंकि वो हमारे शरीर के अंदर है, ठीक है। लेकिन हमारे जो अगर इसकी स्किन के बाहर, है ना, हमारी स्किन के बाहर कुछ इस तरीके से यहाँ पर जम जाए जो इसको एक स्ट्रक्चर प्रोवाइड करे, इसको एक शेप प्रोवाइड करे, तो उसको एक्सोस्केलेटन कहते हैं। तो जो भी हमारा इंसेक्ट है उसकी जो शेप है उसकी मेंटेनेंस जो है एक्सोस्केलेटन करता है, यानी कि एक हार्ड लेयर जो है उसकी स्किन के ऊपर आकर जम जाती है, जिसकी वजह से वो एक फिर्म शेप ले पाता है, तो इसको हम एक्सोस्केलेटन कहते हैं, ठीक है। Then you have, they have ventral nervous system and dorsal heart. इनका जो हार्ट जो है वो डोर्सल होता है, हमारा जो हार्ट है वो वेंट्रल हार्ट है। तो हर, आप जो है वेंट्रल एंड डोर्सल में अक्सर कंफ्यूज होते होंगे, मैं भी होती थी, है ना। So these are your hands, और अगर इन हैंड्स को हम ग्राउंड पे रखेंगे तो जो हमारा फेस है, है ना, ये वाला जो पोर्शन है ये ग्राउंड की तरफ होगा। जो ग्राउंड की तरफ पोर्शन होता है उसे वेंट्रल पोर्शन कहते हैं, और जो बैक होगी, जो ग्राउंड से ऑपोजिट साइड में होगी, उसे हम जो है आपका डोर्सल पोर्शन कहते हैं। जो इंसेक्ट का हार्ट है वो डोर्सल पोर्शन में है, हमारा जो हार्ट है वो आगे की तरफ है, यानी कि वेंट्रल पोर्शन में है, ठीक है। हीमोसेलिक बॉडी कैविटी इसमें देखने को मिलती है, यानी कि जैसे कि हमारा खून का जो प्रवाह है वो वेन्स में और आर्टरीज में होता है, स्पेशलाइज्ड एक पाइपलाइन सिस्टम है उसमें होता है। इंसेक्ट का इंसेक्ट का नहीं कहेंगे यहाँ पर, हम अर्थ्रोपोडा पढ़ रहे हैं, तो अर्थ्रोपोडा में जो भी ऑर्गेनिजम्स हैं उनमें उनका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो ओपन ब्लड सर्कुलेशन होता है। ओपन ब्लड सर्कुलेशन में क्या होगा कि बॉडी के अंदर ही एक ओपन कैविटी है जिसके अंदर खून जो है बहता है, ठीक है। तो ये जो है आपकी पूरी आर्थ्रोपोडा की स्पेसिफिकेशंस। अब आर्थ्रोपोडा में इंसेक्ट्स भी आते हैं जिनके बारे में हमें एक्चुअल में पढ़ना है, लेकिन आर्थ्रोपोडा में और बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स आते हैं, जैसे कि क्रैब्स हैं, लोस्टर्स हैं, प्राउन हैं, मेलिपेडिस हैं, है ना। ये सब चीज़ें जो हैं आपकी आर्थ्रोपोडा ऑर्डर में आती हैं। आर्थ्रोपोडा ऑर्डर में आगे जाकर हमारे पास चार सब फाइलम्स होते हैं, ठीक है। आर्थ्रोपोडा के अंदर चार सब फाइलम्स हैं, और चार सब फाइलम्स कौन से कौन से हैं? कैलिसिराटा है, क्रस्टेशिया है, हेक्सोपोडा है, मायरियोपोडा है, ठीक है। तो ये आपकी चार क्लासेस हैं। कैलिसिरेटा में आपके एरेक्निड्स आते हैं। एरेक्निड्स में कौन आते हैं? एरेक्निड्स में जैसे आपकी मकड़ी, स्पाइडर्स जो है वो इसमें, इस ऑर्डर में आते हैं। आपकी माइट्स जो हैं, है ना, माइट्स इस ऑर्डर में आते हैं। तो ये सारी चीजें आपकी जो है इस ऑर्डर में आएंगी। Then you have Crustacea order. Crustacea मतलब उसके ऊपर कुछ क्रस्ट जम गया है, ऊपर से क्रस्टी होगा, है ना। तो जो भी आपके लॉबस्टर्स हैं, क्रैब हैं, प्राउन हैं, ये सभी आपके क्रस्टेशिया ऑर्डर में आते हैं, ठीक है।
उसके बाद हेक्सोपोडा आता है। हेक्सोपोडा में एक्चुअली आपके इंसेक्ट्स आते हैं जहां आप इंसेक्ट्स के बारे में पढ़ते हैं। And then your Myriapoda sub phylum, Myriapoda sub phylum में जो है आपके मेलिपिड्स और सेंट्रीपीड्स आते हैं, यानी कि आपके जो कान खजूरे होते हैं इनके बहुत सारी टांगे होती हैं, वो मेलिपिड्स में आते हैं, या फिर टेन पेयर्स ऑफ लेग्स होती हैं तो वो सेंटीपीड्स में आते हैं। सेंटी मीन्स टेन है ना, पर सेंट जैसे हम बोलते हैं, तो सेंटी मीन्स टेन। तो यहाँ पर आपके जो है बहुत सारी लेग्स इन ऑर्गेनिजम्स में होते हैं, मोर देन सिक्स लेग्स होती हैं, तो ऑफकोर्स इसको हेक्सोपोडा में नहीं काउंट कर सकते, तो इसके लिए अलग फाइलम है मायरियोपोडा फाइलम जो है इसका होता है, ठीक है। Then your class Insecta have in total 29 orders. आपकी जो क्लास इंसेक्टा है उसमें 29 ऑर्डर्स हैं, लेकिन पहले आपकी जो ये क्लास है ये दो सब क्लासेस में बांटी जाती है, है ना। Your class Insecta is again bifurcated into two subclass, Apterygotes and pterygotes. अब ये टेरिगोट्स और एटेरिगोट्स क्या होते हैं? देखिए ए का मतलब है एब्सेंट और पी का मतलब होता है प्रेजेंट, ठीक है। तो जहां पर ए लग जा रहा है यानी कि ए टेरिगोट्स की बात हो रही है, इनमें विंग्स जो हैं एब्सेंट होते हैं, यानी कि इनके पास पंख नहीं होते हैं, ठीक है। तो इनको हम ए टेरिगोट्स बोलते हैं, या फिर इस सब फाइल इस सब क्लास को जो है हम ए टेरिगोटा सब क्लास बोलते हैं। वहीं दूसरी तरफ जिन भी इंसेक्ट्स में विंग्स प्रेजेंट होते हैं, पंख प्रेजेंट होते हैं, उनको हम टेरिगोटा बोलते हैं, ठीक है। तो आपकी जो क्लास है वो दो सब क्लासेस में बटी है और उन दो सब क्लासेस में जो है एक आता है आपका टेरिगोटा और एक आता है ए टेरिगोटा। तो टेरिगोटा जो है विंग वाले इंसेक्ट्स होते हैं और ए टेरिगोटा आपके विंग लेस इंसेक्ट्स होते हैं। तो पी जो है यहाँ पर साइलेंट होता है, इसको हम स्पीक नहीं करते हैं, यानी कि बोलते नहीं हैं, ठीक है। Then primitive primarily wingless insects हैं, इनके पास विंग्स जो है वो नहीं होते हैं। माउथ पार्ट भी अक्सर इनके हिडन होते हैं, बहुत नीचे की तरफ होते हैं, ढूंढने पड़ेंगे आपको देखने के लिए। और इनके जो माल्फीजियन ट्यूब्यूल्स हैं वो भी एब्सेंट होते हैं या फिर रूडिमेंट्री होते हैं, या तो प्रेजेंट ही नहीं है माल्फीजियन ट्यूब्यूल्स, या माल्फीजियन ट्यूब्यूल्स प्रेजेंट भी हैं तो वो रूडी रूडिमेंट्री फॉर्म में प्रेजेंट है। अब माल्फीजियन ट्यूब्यूल्स क्या होते हैं? जैसे आपके इंटेस्टाइन में विलाई होते हैं, है ना, फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं ऐसे ऐसे करके, आपके इंटेस्टाइन की दीवार में इस तरीके से फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होते हैं जिनको माइक्रोविलाई बोला जाता है। तो ऐसे ही इंसेक्ट के डाइजेस्टिव सिस्टम में भी फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं जो एक्सक्रीशन में काम आते हैं, तो उनको हम माल्फीजियन ट्यूब्यूल्स बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर टेरिगोट्स में माल्फीजियन ट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, लेकिन ए टेरिगोटा में एब्सेंट होते हैं या फिर कंप्लीटली जो है रूडिमेंट्री होते हैं, फंक्शनल नहीं होते हैं, है ना। उसके बाद आते हैं हम आपके फर्दर डिवीजन पर। तो अभी हम इसी का जो है बाइफर्केशन करेंगे, इनमें क्या क्या जो है अलग अलग ट्रेट्स या सिम्टम्स जो है देखने को मिल रहे हैं। तो इनके जो एडल्ट्स होते हैं इनमें प्री जेनाइटल एब्डोमिनल अपेंडेजेस होती हैं। प्री जेनाइटल एब्डोमिनल अपेंडेजेस का मतलब क्या है कि जेनाइटल ऑर्गन्स से पहले इनमें एब्डोमिनल लेग्स प्रेजेंट हो सकती हैं, ठीक है। वहीं हम बात करें आपके टेरिगोट्स की, तो इनमें कोई pre genital abdominal appendages present नहीं होती हैं, ठीक है। अपेंडेज क्या होता है? अपेंडेज होता है बॉडी से कोई भी बाहर निकला हुआ स्ट्रक्चर, जैसे कि आपका हाथ भी अपेंडेजेस में आता है, आपकी लेग भी जो है अपेंडेजेस में आती है, ठीक है। साथ ही साथ सबसे इंपॉर्टेंट ए टेरिगोट्स और टेरिगोट्स का एक तो है कि इसमें ए टेरिगोट्स विंगलेस होते हैं और टेरिगोट्स में विंग्स प्रेजेंट होते हैं। दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट डिफरेंस क्या है? मेटामॉर्फोसिस। तो यहाँ पर जो मेटामॉर्फोसिस है वो एब्सेंट होता है या फिर सिंपल होता है, और यहाँ पर जो मेटामॉर्फोसिस है वो कॉम्प्लेक्स होता है। अब फिर से बात आती है कि मेटामॉर्फोसिस क्या होता है। तो metamorphosis is changing of the stages of the life, है ना। जैसे कि लार्वा होता है, लार्वा से प्यूपा, लार्वा से प्यूपा बनेगा, प्यूपा से एडल्ट बनेगा, है ना। तो ये जो चेंजेस हैं, लाइफ चेंजेस हैं, उनको हम मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। तो जिनमें मेटामॉर्फोसिस एब्सेंट होता है उनको हम कहेंगे कि उसमें कोई और मॉडिफिकेशन या कोई और बदलाव नहीं आ रहे हैं आफ्टर बीइंग बॉर्न। जैसे कि हम हैं, हमारा जब भी जन्म हुआ था हम ऐसे ही पैदा हुए थे, दो हाथ थे, दो टांगे थी, दो आंखें थी, एक नाक था, हमारा सिर्फ साइज इंक्रीज हुआ है, है ना। तो हम ऐसे ही पैदा हुए थे, सिर्फ साइज इंक्रीज हो रहा है, यानी कि हमें कोई मेटामॉर्फोसिस नहीं है। लेकिन तितली को आपने देखा है, तितली एक कैटरपिलर जैसी पैदा होती है, लेकिन बड़े होते होते, एडल्ट होते होते उसके पास कलरफुल से पंख आ जाते हैं जो पहले बचपन में उसके पास नहीं थे, यानी कि इसमें मेटामॉर्फोसिस हुआ है, इसमें बर्थ के बाद भी कुछ चेंजेस हुए हैं। तो जनरली जो आपके ए टेरिगोट्स होते हैं इनमें बर्थ के बाद चेंजेस नहीं होते, यानी कि मेटामॉर्फोसिस जो है एब्सेंट होता है। लेकिन जिनके पास विंग्स होते हैं वो विंग्स एडल्ट के पास ही होते हैं, बच्चे के पास अक्सर विंग्स नहीं होते हैं, वरना तो इधर उधर उछलता घूमेगा, है ना। तो यहाँ पर इनमें मेटामॉर्फोसिस जो है वो प्रेजेंट होता है। देन एब्डोमिनल सेगमेंट्स, यहाँ पर जो है एब्डोमिनल सेगमेंट्स ग्यारह बारह तक चली जाती हैं। बाकी अगर आप टेरिगोट्स की बात करेंगे तो एब्डोमिनल सेगमेंट्स जो है आठ से दस इन नंबर ही रहती है। एब्डोमिनल सेगमेंट्स यानी कि एब्डोमेन में, यानी कि लास्ट के जो आपके सेगमेंट है उसमें कितनी टोटल सेगमेंट्स प्रेजेंट हैं, तो टेरिगोट्स में कम होती हैं, ए टेरिगोट्स में ज्यादा होती हैं, ठीक है। यहाँ पर एडल्ट मॉल्टिंग करते हैं, यहाँ पर एडल्ट मॉल्टिंग नहीं करते हैं। Now what is moulting? Moulting का मतलब है जैसे स्नेक अपनी स्किन चेंज करता है, ऐसे इंसेक्ट्स भी अपनी स्किन चेंज करते हैं। तो ये स्किन चेंज क्यों करते हैं? ताकि उनका साइज इंक्रीज हो सके। हमारी स्किन जो है इलास्टिक है, ये टाइम के साथ बढ़ती है, इसमें नए सेल्स भी बनते हैं और स्ट्रेच भी हो सकती है।
तो जब हमारा साइज बढ़ता है तो हमें स्किन को उतारने की जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन जो इंसेक्ट है उसके पास एक्सोस्केलेटन है, उसके चारों तरफ एक टफ मेम्ब्रेन है, तो वो अपना साइज इंक्रीज नहीं कर पाता। उसे साइज इंक्रीज करने के लिए इस टफ मेम्ब्रेन को तोड़ के एक नई स्किन के साथ बाहर निकलना होता है और इस प्रोसेस को हम मॉल्टिंग कहते हैं। ठीक है, बाकी ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे और डिटेल्स में पढ़ेंगे, तब आपको और भी ज्यादा अच्छे से वहां पर क्लियर हो जाएगा। ठीक है, सो कमिंग टू एटेरिगोट्स यानी कि विंगलेस इंसेक्ट्स। विंगलेस इंसेक्ट्स में आपके प्रोट्यूरा आते हैं, डिप्लूरा आते हैं, कॉलेम्बोला आते हैं और थाइसेनोयूरा आते हैं। ये सारे आपके जो है एटेरिगोट्स के हैं, ऑर्डर्स हैं और इन ऑर्डर्स के एग्जाम्पल्स यहाँ पर लिखे हुए हैं। प्रोट्यूरा में आपकी टेल्सन टेल्स आती हैं, डिप्लूरा में आपकी डिप्लूरेंस आते हैं, कोलेम्बोला में आपके स्प्रिंग टेल्स आती हैं और थाइसेनोयूरा में आपकी जो है सिल्वर फिश आती हैं। ये इनके कॉमन एग्जाम्पल हैं जिनका डायरेक्टली हमारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। Silver fish belongs to which order और विच सब क्लास। ठीक है, तो इस तरीके से आपसे क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जा सकते हैं। Right, so this is your silver fish and of course these kind of your uh, insects, insect नहीं कहेंगे इनको हम, uh, एटेरिगोट्स में ज़्यादातर आपके जो है डिफरेंट uh, स्पीशीज आएंगी, तो ये आपके सभी जो है विंगलेस होते हैं, इनके इनमें विंग्स जो है प्रेजेंट नहीं होते हैं। वहीं हम बात करेंगे टेरिगोट्स की। टेरिगोट्स यानी कि जिनके पास विंग्स प्रेजेंट हैं। अगर विंग्स प्रेजेंट हैं तो विंग के जो है जनरेट होने के दो तरीके हो सकते हैं, एक्सोटेरिगोटा और एंडोटेरिगोटा। ठीक है, चलिए कल से हम जो है कंटेंट भी हिंदी में लेके आएंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है बोल रहे हैं हिंदी में कंटेंट लेके आइए मैम, तो क्वेश्चंस जो है आपके हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही रहते हैं क्लास में, लेकिन कल से हम कंटेंट भी हिंदी में लेके आने की कोशिश पूरी पूरी करेंगे। कल से इन द सेंस मंडे से, ठीक है, संडे की छुट्टी है। चलिए, तो एक्सोटेरिगोटा की हम बात कर रहे थे, तो एक्सोटेरिगोटा, एक्सो मीन्स बाहर, आउटसाइड, ठीक है, और एंडो मीन्स अंदर। तो जिसमें विंग डेवलपमेंट एक्सटर्नल होती है, बाहर होती है, उसको हम एक्सोटेरिगोटा कहते हैं। लेकिन जिसमें विंग डेवलपमेंट प्यूपा के अंदर होती है, इंटरनल होती है, उसको हम एंडोटेरिगोटा कहते हैं। तो एक्सो का मतलब बाहर है और एंडो का मतलब अंदर है। दोनों में ही विंग प्रेजेंट है, लेकिन विंग जो है कब प्रेजेंट है, कब डेवलप हो रहे हैं, उसके बेसिस पर हम इनको बांटते हैं एक्सोटेरिगोटा एंड एंडोटेरिगोटा। एक्सो में विंग्स एक्सटर्नली डेवलप होते हैं, एंडो में विंग्स इंटरनली डेवलप होते हैं, प्यूपा के अंदर डेवलप होते हैं। क्योंकि इसमें प्यूपल स्टेज होती है तो एंडोटेरिगोट्स को हम कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस में डालते हैं। कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस का मतलब क्या है, आपकी जो चार स्टेज जो सुप्रिया ने यहाँ पर लिखी है, egg, larva, pupa and adult. अगर किसी भी इंसेक्ट में ये चारों स्टेज हैं, ठीक है, किसी भी इंसेक्ट में ये चारों स्टेज हैं, एग, लार्वा, प्यूपा एंड एडल्ट, तो हम कहते हैं कि इसमें कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस हो रहा है। यदि ये प्यूपल स्टेज एब्सेंट होती है, यानी कि अगर वो लार्वा से सीधा एडल्ट बन जाता है, प्यूपा नहीं बनता, तो इसको हम कहते हैं इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस, यानी कि हमारी मेटामॉर्फोसिस जो है यहाँ पर कंप्लीट नहीं है, ठीक है। Then immature stages, immature stages को हम यहाँ पर निम्फ कह देते हैं अक्सर, और यहाँ पर लार्वा कह देते हैं, ठीक है। तो ये भी हम पढ़ने वाले हैं कि किस इंसेक्ट के बेबी को लार्वा कहते हैं, किस इंसेक्ट के बेबी को निम्फ कहते हैं, किस इंसेक्ट के बेबी को ग्रब कहते हैं, वो हम सब नेक्स्ट आने वाली क्लासेस में करेंगे। तो क्योंकि यहाँ पर जो है एक्सोटेरिगोटा में इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस होता है, तो इसको हम हेमी मेटाबोला बोलते हैं। हेमी मीन्स हाफ, हेमी का मतलब क्या होता है? हाफ। तो एक्सोटेरिगोटा में क्योंकि प्यूपल स्टेज नहीं होती, इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस होता है, तो उसे हेमी मेटाबोला बोला जाता है। एंडोटेरिगोटा में कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस होते हैं, पूरे चारों स्टेज प्रेजेंट होते हैं, प्यूपल स्टेज भी प्रेजेंट होती है, तो इसको हम जो है होलोमेटाबोला बोलते हैं, ठीक है। हेमी का मतलब है हाफ, हाफ मेटामॉर्फोसिस किस में हो रहा है? एक्सोटेरिगोट्स में हो रहा है, एंडोटेरिगोट्स में नहीं हो रहा है, ठीक है। So that is your endopterygotes and exopterygotes. उसके बाद एक्सोटेरिगोट्स यानी कि जिनमें विंग्स एक्सटर्नली डेवलप होते हैं, इनका मतलब क्या है? इन सभी ऑर्डर में प्यूपल स्टेज नहीं होती, ठीक है, नो प्यूपल स्टेज, ठीक है। एक्सोटेरिगोटा का मतलब है विंग्स एक्सटर्नली डेवलप हो रहे हैं, यानी कि इनमें कोई प्यूपल स्टेज नहीं होती। तो अगर मैं आपसे पूछूं भाई ग्रास होपर की प्यूपल स्टेज कैसी होती है, तो आप कहेंगे मैम ग्रास होपर में कोई प्यूपल स्टेज नहीं होती है, ठीक है। तो ये आपके ऑर्डर्स हैं जो एक्सोटेरिगोट्स में आते हैं। First is your Odonata order. Odonata order में आपके ड्रैगन फ्लाई और डेमसन फ्लाई आते हैं, ठीक है। और ये ड्रैगन फ्लाई आई होप आप सभी ने देखे होंगे, बारिश के सीजन में बहुत दिखती हैं ये बाहर। और हम लोग जब छोटे थे तो हम इनको हेलीकॉप्टर कहते थे। I don't know आप भी कहते होंगे कि नहीं, क्योंकि जब ये आसमान में उड़ रहे होते हैं they give a proper shape of a helicopter. आगे से थोड़ा सा बल्जिंग पार्ट होता है, पीछे एक पतली सी टेल होती है और विंग्स फड़फड़ा रहे होते हैं ऊपर की तरफ, तो ये बिल्कुल छोटे छोटे हेलीकॉप्टर जैसे लगते हैं। तो हम लोग इनको जो है बचपन में हेलीकॉप्टर कहते थे। आप लोग भी बताइए अगर आप लोग भी हेलीकॉप्टर कहते थे तो येस और नो। हाँ, तो ये दोनों डेमसन फ्लाई और ड्रैगन फ्लाई जो है ये ओडोंटा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। Then you have Plecoptera order. Plecoptera order में आपकी स्टोन फ्लाई आती है, ठीक है। Stone fly is your Plecoptera order, जो कि इस तरीके की दिखती है, इसको हम स्टोन फ्लाई बोलते हैं। उसके बाद आपका डिक्टियोप्टेरा ऑर्डर आता है। डिक्टियोप्टेरा ऑर्डर में आपके कॉकरोच और मेंटेड्स आते हैं, प्रेइंग मेंटेड्स, ठीक है। तो प्रेइंग मेंटेड्स पे आपने देखे होंगे इस तरीके से आगे उनके हाथ होते हैं आगे की तरफ, तो ऐसा लगता है कि वो हमेशा प्रे कर रहा है। कितना अच्छा इंसान है ना कि प्रे कर रहा है, है ना। तो इनको जो है चलो एक मिनट रुको, इसका भी मन नहीं लग रहा है, ठीक है। सो प्लिकोप्ट्रा ऑर्डर में, डिक्टियोप्ट्रा ऑर्डर में जो है आपके कॉकरोच और मेंटेड्स आते हैं। उसके बाद आपके ग्राइलोब्लास्टोडिया है जिसमें ग्राइलोब्लास्टिड्स आते हैं। Then you have Hemiptera order, this is your Grylloblattodea, and then you have Hemiptera order. Hemiptera order में आपके बग्स आते हैं। ऑर्थोप्ट्रा ऑर्डर में आपके ग्रास होपर्स और लोकस्ट आते हैं। तो grasshoppers, locust, bugs, cockroach, mantids, dragon fly, damsel fly, stone flies, इन सभी में प्यूपल स्टेज नहीं होती, सीधा लार्वा से एडल्ट बनता है। तो इनमें जो है हेमी मेटाबोला होंगे, यानी कि इनमें जो मेटामॉर्फोसिस है वो इनकम्प्लीट होती है, उसमें चारों स्टेजेस प्रेजेंट नहीं होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका एंडोटेरिगोट्स। एंडोटेरिगोट्स यानी कि जिनके विंग्स इंटरनली डेवलप हुए हैं, ठीक है। अगर विंग्स इंटरनली डेवलप हुए हैं यानी कि उनमें प्यूपल स्टेज प्रेजेंट होती है, प्यूपल स्टेज प्रेजेंट है यानी कि कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस है, और इसको हम बोलते हैं होलोमेटाबोला, ठीक है, होलोमेटाबोला इसको हम बोलेंगे। सो, इसमें आपके मिकोप्ट्रा आता है which is scorpion flies. Mecoptera आ रही है और स्कॉर्पियन फ्लाइज जो कि इस तरीके से आपकी स्कॉर्पियन फ्लाई जो है दिखती हैं। And then you have Trichoptera जिसमें कैडिस फ्लाइज आती हैं। लैपिडोप्ट्रा, ये तो आप सभी को पता है, लैपिडोप्ट्रा कैटरपिलर से पूरा जो है प्यूपा स्टेज बनाएगा और प्यूपा स्टेज के बाद जब एडल्ट बनेगा, तितली बनेगा, उसके पास जो है पंख होंगे, तो इसमें कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस होता है, है ना। इसमें आपकी बटरफ्लाइज और मोथ जो है वो सारी आपकी आपकी जो है लैपिडोप्ट्रा ऑर्डर से बिलोंग करती हैं। Then you have Diptera order. Diptera order में आपकी फ्लाइज और मस्कीटोज आते हैं। जो आपके हाउस फ्लाई है, आपके मच्छर हैं, मक्खियां हैं, वो सभी आपके डिप्टोर डिप्ट्रा ऑर्डर से बिलोंग करती हैं। Then सिफेनोप्ट्रा, सिफेनोप्ट्रा में फ्लीज आती हैं। Fleas are different from flies, ठीक है, ये मत सोचिएगा मैम ने स्पेलिंग गलत लिख दी है। सो दिस इज फ्ली, ये फ्ली होती है and it is mainly a blood feeder, है ना। ये इंसेक्ट्स uh, जो है क्रॉप पर अटैक नहीं करते, ये ब्लड फीडर होते हैं, पैरासाइट्स होते हैं, ठीक है। और then you have Hymenoptera. Hymenoptera में आपके आंट्स, बीज, वास्प, यानी कि आपकी आ, आ, ये बीज जो हैं, वास्प, ततैये जो हैं, आंट्स यानी कि चींटियां जो हैं, ये सभी आपके हिमनोप्ट्रा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। And last is your Coleoptera order, और कोलियोप्ट्रा ऑर्डर में आपकी बिटल्स और वीविल्स आते हैं। बिटल्स में आपने वो रेड कलर की बिटल तो देखी होगी जिसके ऊपर ब्लैक ब्लैक कलर के जो है मार्क्स होते हैं, तो उस बिटल को क्या कहते हैं, उसका नाम क्या होता है, जल्दी से बताइए।
वो बिटल कौन सी होती है जो रेड कलर के बिटल है और ब्लैक कलर के उसके ऊपर मार्क्स हैं? लेडी बर्ड बिटल है ना, वो सबसे फेमस बिटल है। जब भी बीटल का नाम आएगा तो हमारी आंखों के सामने वही इमेज बन जाएगी, that is lady bird beetle, ठीक है। तो ये सारे एग्जाम्पल्स जो हैं आपके एंडोप्टेरा के हैं, these are the, uh, your orders, और ये ऑर्डर्स के आपके जो हैं क्या है, एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। फैमिलीज को हम यहाँ पर कवर नहीं करेंगे, फैमिलीज बहुत ज़्यादा हो जाएंगी, तो कुछ स्पेशल फैमिलीज को कवर करेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में। अ, एक साथ इतना याद करना जो है डिफिकल्ट हो जाता है। तो चलिए कुछ क्वेश्चंस सॉल्व करते हैं। Which order of insect is not undergo complete metamorphosis? कीटों के किस वर्ग में पूर्ण रूप से, अ, कायापलट नहीं होता है, मेटामॉर्फोसिस नहीं होता है? Diptera order, Lepidoptera order, Orthoptera order या कोलियोप्टेरा ऑर्डर? जल्दी से बताइए। अब मैंने पढ़ा दिया, अब आपके टेस्ट की बारी है, तो जल्दी जल्दी मुझे आंसर चाहिए, ठीक है। बिल्कुल आंसर आने शुरू हो गए हैं, ऑर्थोप्टेरा ऑर्डर, ठीक है। देखो डिप्ट्रा, लेपिडोप्टेरा और कोलियोप्टेरा तीनों हमने एंडो में पढ़े हैं। एंडो में यानी कि प्यूपल स्टेज होती है, कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस होता है, लेकिन ऑर्थोप्टेरा में आपके जो है क्या आते हैं, ग्रास होपर्स आते हैं, and grasshoppers does not have pupal stage, इनके पास कोई प्यूपल स्टेज नहीं होती है, ठीक है। Next, butterflies and moths belongs to which order? Butterfly और मोथ, तितलियां और पतंगे किस ऑर्डर से बिलोंग करते हैं? लैपिडोप्टेरा ऑर्डर से या, अ, जाइगेनेटो ऑर्डर से, हेमिप्टेरा ऑर्डर से या हिमनोप्टेरा ऑर्डर से? Butterflies and moths belongs to which order? जल्दी बताइए। लैपिडोप्टेरा, जाइगेनेटोमा, हेमिप्टेरा, हिमनोप्टेरा। तो ऑफ कोर्स लैपिडोप्टेरा ऑर्डर आएगा। बटरफ्लाइज और हनी बी, सॉरी बटरफ्लाइज और मोथ दोनों ही जो है हमारी किससे बिलोंग करती है? लैपिडोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करती हैं। हिमनोप्टेरा से कौन बिलोंग करता है? बीज और वास्प और आंट्स बिलोंग करती हैं। हेमिप्टेरा से आपके बग्स बिलोंग करते हैं, है ना। Next, what is the common name of the insect in order of Hemiptera? जो हेमिप्टेरा ऑर्डर में इंसेक्ट्स हैं उनको जनरली हम किस नाम से जानते हैं, उनका कॉमन नेम क्या है? What is the common name of order of the insects Hemiptera? Hemiptera order में जो इंसेक्ट है उनको हम किस नाम से जानते हैं? True flies, true bugs, grasshoppers और मोथ।
So answer is true bugs, ठीक है, true bugs, not A, true bugs. Hemiptera order में ट्रू बग्स आते हैं, यानी कि जो सच्चे बग्स होते हैं, फॉल्स बग नहीं होते हैं या सूडो बग्स नहीं होते हैं। तो ट्रू बग्स जो है यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। तो ये करेक्शन जो है यहाँ पर कर लीजिएगा, बी जो है आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। Next question, what is is what is an identifying feature of insect in order of Coleoptera? Coleoptera order में आइडेंटिफाइंग फीचर कौन सा है जिससे आप पहचान पाएंगे कि ये कोलियोप्टेरा ही है, है ना? तो ये आइडेंटिफाइंग फीचर कौन सा होता है कोलियोप्टेरा ऑर्डर में? जब भी आपने बिटल्स को देखा है, बिटल्स जब आप देखते हैं तो उनके पास दो जो है पेयर ऑफ विंग्स होते हैं, टू पेयर ऑफ विंग्स होते हैं। एक पीछे का पंख होता है जो ट्रांसपेरेंट होता है और एक आगे का पंख होता है जो बिल्कुल ट्रांसल्यूसेंट भी नहीं होता, एक्चुअली पूरा कंप्लीटली ओपेक होता है, है ना। तो वो बिल्कुल ओपेक होता है, उसके आर पार आप नहीं देख सकते और अक्सर कलर्ड होता है। और इसको हम बोलते हैं इलाइट्रा टाइप ऑफ विंग्स, ठीक है। ऐसा विंग जो कंप्लीटली ब्लॉक कर देता है, इस तरीके से पूरा अंडे की शेल जैसा होता है, कंप्लीटली हार्ड होता है और उसके आर पार आप नहीं देख पाते हैं, ऐसे विंग्स को इलाइट्रा टाइप ऑफ विंग्स कहते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा कि कोलियोप्टेरा में हमें इलाइट्रा टाइप ऑफ विंग्स देखने को मिलते हैं, which is option A. Name the order of the insect pictured. इस पिक्चर में जो इंसेक्ट है इसका ऑर्डर कौन सा है? इस पिक्चर में जो हमें इंसेक्ट दिखाई दे रहा है इसका ऑर्डर कौन सा है, जल्दी से बताएं। यस, ग्रासहोपर है और ग्रासहोपर का ऑर्डर क्या होता है? ऑर्थोप्टेरा ऑर्डर होता है। Grasshoppers belongs to Orthoptera order, which is option D. I am sorry, फिर से आ, मुझे लग रहा है कि मैंने क्वेश्चंस तो लिख दिए और आंसर करेक्ट करना भूल गई हूँ आपकी पिछली पीपीटी से। So D will be the right answer, Orthoptera, ठीक है। Next, Neuroptera includes which group of insect? Neuroptera में कौन आते हैं? न्यूरोप्टेरा एंटी एंटीलियंस आते हैं, क्रिकेट्स आते हैं, सिकैट्स आते हैं या ड्रैगन फ्लाइज आते हैं न्यूरोप्टेरा ऑर्डर में। न्यूरोप्टेरा में कौन आता है? एंटीलाइंस, ठीक है। एंटीलाइंस जो आपके न्यूरोप्टेरा ऑर्डर में आते हैं। आपका लेस विंग बग नाम आपने सुना होगा, है ना, lace wing bug, lace wing bug जो है आपका न्यूरोप्टेरा ऑर्डर में आता है अक्सर, ठीक है। चलिए next, order Odonata comprises of which group of insect? Order Odonata में कौन से इंसेक्ट्स होते हैं? हनी बीज होते हैं, आंट्स होते हैं, हाउस फ्लाई होती है या ड्रैगन फ्लाई होती है? चलिए, अच्छा है, सारे बच्चे इतने इंटेलिजेंट है मेरे, फटाफट आंसर कर रहे हैं, है ना, ये देख के बड़ी खुशी हो रही है।
पर भाई देखो क्लास व्लास भी लाइक करते रहा करो। मैंने कहा था ना टीचर को भी मोटिवेशन की ज़रूरत होती है, तो टीचर को मोटिवेट स्टूडेंट करते हैं और स्टूडेंट को मोटिवेट टीचर करती हैं, है ना। तो आपकी प्रेजेंस बहुत मोटिवेट करती है टीचर को, आ, उसके एनर्जी लेवल को, तो हमेशा अपनी प्रेजेंस बनाए रखिएगा, ठीक है। यस, तो यहाँ पर क्या आंसर होगा? ड्रैगन फ्लाइज, ठीक है। Dragon flies and damsel flies जो है ये आपके ओडोंटा ऑर्डर से बिलोंग करती हैं। Next coming to question number eight, name the order of the insect pictured. Picture में कॉकरोच है, कॉकरोच का ऑर्डर कौन सा है? हिमनोप्टेरा है, ब्लास्टोडिया है, सुकोडिया है या प्लिकोप्ट्रा है? Name the order of insect pictured. Hymenoptera, Blattodea, Psocodea या फिर प्लिकोप्ट्रा। तो देखो मैंने आपको जो है यहाँ पर कॉकरोच का आ, जो आपको ऑर्डर बताया था, है ना, और ये ऑर्डर भी है और ये ऑर्डर भी है, ये दोनों ही सेम ऑर्डर के नाम है, ब्लास्टोडिया। और यहाँ पर मैंने आपको नाम क्या बताया था, एक मिनट दिखा देती हूँ मैं आपको ताकि याद रहे, क्योंकि हमें हमेशा पिक्टोरियल व्यूज जो है हमेशा ज़्यादा याद रहते हैं, ठीक है। So here it is your Dictyoptera order, ठीक है। पहले इसको डिक्टियोप्ट्रा ऑर्डर कहा जाता था और डिक्टियोप्ट्रा ऑर्डर में कॉकरोच और मेंटेड्स दोनों को रखा जाता था, लेकिन फिर इन्हें लगा यार मेंटेड्स और कॉकरोच को भी अलग अलग कर देते हैं। तो आफ्टर सम टाइम जो न्यू क्लासिफिकेशन आया उसमें अलग कर दिया और कॉकरोच को हमने नए ऑर्डर में डाल दिया जिसको ब्लास्टोडिया कहते हैं, ठीक है। तो ब्लास्टोडिया आए या फिर ऑप्शन में डिक्टियोप्ट्रा आए, तो दोनों में से जो भी आए, अगर दोनों आ गए तो ब्लास्टोडिया लगाना है, लेकिन दोनों में से अगर एक ही प्रेजेंट है तो आप कोई सा भी लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस चीज को आपको याद रखना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए, ऑर्डर हैविंग साल्टेटोरियल लेग्स, किस ऑर्डर में साल्टेटोरियल लेग्स होती हैं? What are saltatorial legs? Jumping legs, है ना। सॉइल साइंस पढ़ी है कृष्णा सर से, उसमें सॉइल इरोजन भी पढ़ा होगा। तो सॉइल इरोजन में एक इरोजन होता है जिसमें आपके पार्टिकल्स जो हैं वो मूव करते हैं, ऐसे यूं जंप करते हैं, वो क्रॉल नहीं करते, ग्राउंड के ऊपर जंप करते हुए जाते हैं, तो उसे हम सॉल्टेशन कहते हैं, है ना। तो ये जो हमारा इंसेक्ट है ये भी चल के जाना पसंद नहीं करता, ये एक जगह से दूसरी जगह पे जंप करता है, बिल्कुल आपके सॉइल पार्टिकल्स के जैसे। तो इसमें साल्टेटोरियल लेग्स प्रेजेंट होती हैं, यानी कि जंपिंग लेग्स प्रेजेंट होती हैं। और जंप कौन करता है? टिड्डा करता है, यानी कि ऑर्थोप्टेरा, है ना। तो टिड्डा यानी कि ग्रास होपर जो है आपके ऑर्थोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करता है। तो यहाँ पर आएगा ऑप्शन बी। वेरी नाइस। थोड़ा सा आउट ऑफ द सिलेबस आज का क्वेश्चन था, मतलब जो मैंने आज पढ़ाया उससे क्वेश्चन थोड़ा सा अलग था, लेकिन फिर भी सब लोगों ने आंसर दिया, बहुत अच्छी बात है। पल्लवी, सुजीत, ऋतु, है ना, सब लोगों ने आंसर किया है।
Which order has hexapods but not a true insect? ऐसा कौन सा ऑर्डर है जिसके पास छह लेग्स तो हैं, यानी कि हेक्सोपॉड्स तो हैं, बट ट्रू इंसेक्ट नहीं कहते हैं हम उनको। प्रोट्यूरा है, कॉलेम्बोला है, मेकोप्ट्रा है, या फिर both A and B. Which order has six legs लेकिन उसको फिर भी हम ट्रू इंसेक्ट में काउंट नहीं करते हैं। This is your Protura and Collembola जो हमने ए टेरिगॉट्स में पढ़े थे, है ना, ए टेरिगॉट्स में पढ़े थे। तो ये आपके जो है आएंगे both option A and option B. Order Hymenoptera belongs to which insect group? Order Hymenoptera किस इंसेक्ट ग्रुप से बिलोंग करता है? हिमनोप्टेरा में कौन कौन आते हैं? आंट्स आती हैं, बीज आती हैं, है ना, वास्प आते हैं और सॉ फ्लाई भी आती है, ठीक है, सॉ फ्लाई भी आती है and they all belongs to order Hymenoptera. तो आप क्या है ना, सॉ फ्लाई, फ्लाई देख के आप इसको डिप्ट्रा ऑर्डर में भी लगा सकते हैं, क्योंकि मैम ने तो बताया था कि डिप्ट्रा ऑर्डर में फ्लाइज होती हैं। तो सौ फ्लाई को याद रखना, ये सौ फ्लाई जो है आपकी मधुमक्खी जैसी ही दिखती है कुछ कुछ, इसका नाम सौ फ्लाई है और क्योंकि मधुमक्खी जैसी दिखती है तो ये हिमनोप्टेरा यानी कि मधुमक्खी के ऑर्डर में ही आती है, हिमनोप्टेरा ऑर्डर में ही आती है, ठीक है। तो option D will be the right answer. Which insect is having two wings? ऐसा कौन सा इंसेक्ट है जिसके पास दो ही पंख है, दो ही विंग्स हैं? देखिए आपके सारे इंसेक्ट के पास चार पंख होते हैं, अगर ना पता हो तो, है ना, टू पेयर ऑफ विंग्स होते हैं, यानी कि चार टोटल पंख होते हैं, लेकिन इस इंसेक्ट के पास दो ही पंख होते हैं। और ये इंसेक्ट कौन सा है? House fly. हाउस फ्लाई देखिए ना आपने, हाउस फ्लाई में दो ही पंख होते हैं, यानी कि ये हाउस फ्लाई किससे बिलोंग करती है? डिप्ट्रा ऑर्डर से बिलोंग करती है, ठीक है। तो डिप्ट्रा ऑर्डर में हाउस फ्लाई में दो ही विंग्स प्रेजेंट होते हैं, one pair of wing present होता है, तो ये डिप्ट्रा ऑर्डर है। और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इसके जो बाकी के दो विंग्स हैं वो चेंज हो जाते हैं हॉल्टर्स में। वो किस में चेंज हो जाते हैं? हॉल्टर्स में चेंज हो जाते हैं, यानी कि वो जो है पूरे पंख ना बन करके, है ना, पंख आपका जो है एक पंख पूरा ऐसे डेवलप हो गया, लेकिन दूसरा पंख इस तरीके से छोटा सा रह जाता है, बिल्कुल ही आ, इसको हॉल्टर्स कहते हैं, जो कि बैलेंसिंग के काम आते हैं, उड़ने के काम तो आ नहीं सकते बेचारे। और ये जो हॉल्टर्स जो है ये हाउस फ्लाई में प्रेजेंट होते हैं, जो कि डिप्ट्रा ऑर्डर से बिलोंग करती है। जी Shubham Tyagi, very very good morning, बहुत दिनों बाद जो है आज आपसे मुलाकात हुई है। हाँ चलिए next, what group of insects are in order Hemiptera? Hemiptera से कौन से इंसेक्ट्स बिलोंग करते हैं? लीफ होपर हैं, स्टिंग बग्स हैं, सिकैड्स हैं या ऑल ऑफ दीज?
देखो अब ग्रास होपर और लीफ लीफ होपर में कंफ्यूज हो जाओगे। ग्रास होपर ऑर्थोप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करता है, जैसा कि हम पीछे देख चुके हैं, ठीक है। लेकिन जो आपके लीफ होपर्स हैं ये हेमिप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, ठीक है। <laughs> भाई नाम थोड़ा ऐसा रखिए प्रजापति कि मैं बोल पाऊं, है ना। इतना डिफिकल्ट नाम रखेंगे तो मैं कैसे बोलूंगी। चलिए, सो हेमिप्टेरा से आपके लीफ होपर्स बिलोंग करते हैं, लेकिन ग्रास होपर्स ऑर्थोप्टेरा से करते हैं। इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, तो इसके साथ जो है यहाँ पर हमारे क्वेश्चन भी एंड होते हैं। अब जल्दी से सारे लोग बताओ भाई क्लास कैसी लगी, रिव्यूज देना तो बनता है, है ना। तो जल्दी से बताओ सारे लोग कैसी लगी आप लोगों को क्लास और कैसे हम अपनी क्लास को इम्प्रूव कर सकते हैं, ये भी आप बता सकते हो। तहे दिल से आपका आ, खुला ओपिनियन है कि बिल्कुल आप जो है अपना ओपिनियन हमें दे सकते हैं, ठीक है। These are your agriculture Mahapack और ibps afo या UPSSSC आपके जो भी एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं, इनके बैचेस अड्डा 24/7 की वेबसाइट और एप्लीकेशन पर उपलब्ध हैं। इनके प्राइस जो है मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं, ये प्राइस वो प्राइस हैं जो आपको एप्लीकेशन पर मिलेंगे। इनमें आप एनरोल करना चाहें तो बिल्कुल एनरोल कर सकते हैं। एनरोल कैसे करना है मैं आपको यहीं पर वेबसाइट पर दिखाती हूँ, लेकिन भाई सारे लोग मुझे हर्ट दे दो, मुझे हर्ट बड़े पसंद है, ठीक है। सारे लोग बताओ क्लास कैसी लगी, है ना। और ये हमारी जब तक अड्डा 24/7 की साइट खुलकर तैयार हो जाएगी, ठीक है। तो आपको गूगल पर टाइप करना है अड्डा 24/7, साइट खुलकर तैयार हो जाएगी। ऑल कोर्सेज में जाइए, एग्रीकल्चर चुनिए, एग्रीकल्चर से बहुत सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं। तो अगर आप मल्टीपल एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, कई सारे एग्जाम्स देते रहते हैं, तो एग्रीकल्चर महापैक में एनरोल कर सकते हैं। केवल UPSSSC देना है या फिर केवल ibps afo देना है तो उसी का बैच जो है वो आप चुन सकते हैं। किसी भी बैच को चुनिए, तरीका सेम है, उस बैच पर क्लिक करेंगे, उस बैच की सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, कौन से टीचर पढ़ा रहे हैं, कितने मंथ की उसकी वैलिडिटी है, कितना उसका प्राइस है, सारी डिटेल्स जो है यहाँ पर आपको आ जाएंगी। यहाँ पर आपको बाय now पर क्लिक करना है, ये विंडो खुलती है, यहाँ पर टाइप कीजिए Y448 and apply कर दीजिए, ठीक है। तो कोड मैं यहाँ पर लिख भी देती हूँ, Y448, चार प्लस चार आठ होते हैं, ठीक है। Y448 लगाया, कोड आपका जो है एक्टिवेट हो जाता है। 77% के डिस्काउंट के बाद वेबसाइट पर इसका प्राइस है 7359, लेकिन एप्लीकेशन पर ये 7039 हो जाएगा। तो एप्लीकेशन पर ऐसा क्या जादू होता है, तो एप्लीकेशन पर एक ऑप्शन होता है यूज कॉइन्स, ठीक है। उसके आगे एक बॉक्स होता है, उसमें टिक लगा दीजिएगा और ये कोड लिख दीजिएगा, दोनों को मिलाकर जो है इसका प्राइस ये होगा जो आपको पे करना है, जिसमें एक साल की जो है आपको सारी लाइव क्लासेस मिलती हैं, टेस्ट सीरीज मिलती हैं, ई बुक्स मिलती हैं, तो पूरा एक्सेस जो है आपको एग्रीकल्चर महापैक में मिलता है। ध्यान रखिएगा, जो भी ASRB, CUAT या फिर ICAR JRF के आपके बैचेस हैं वो एग्रीकल्चर महापैक में नहीं होते, बाकी सभी बैचेस एग्रीकल्चर महापैक में होते हैं।
Thank you so much guys for being the wonderful audience. तो इसी तरीके से हम मिलते रहेंगे सेम टाइम 3 पीएम। आप सभी को 3 पीएम मंडे जुड़ना है, संडे आप लोगों की छुट्टी है, खूब सारी मौज मस्ती कीजिए और जो पढ़ा है उसे रिवाइज कीजिए।